नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है। आज की वीडियो का टॉपिक है कि ट्रेंड को कैसे आइडेंटिफाई करें। मार्केट अभी आज की डेट में क्या कर रहा है, यहाँ पे होल्ड कर रहा है इस एरिया के अंदर। अगर मार्केट ने यहाँ से नीचे जाना होता ना तो ये ये रिट्रेस लेके डायरेक्ट नीचे चला जाता। ऐसा नहीं करा मार्केट, क्योंकि हम पीछे देख लेते हैं ये क्या हुआ था। देखो यहाँ पे मार्केट थोड़ा सा नीचे गिरा, ये थोड़ा सा एक पुल बैक लिया, एक रिट्रेसमेंट लिया, उसके बाद कंटिन्यू डाउन, ठीक है। अगर मार्केट ने यहाँ से गिरना होता ना तो यहाँ तक का रिट्रेस लेने के बाद नीचे चला जाता। उसके बाद हम देखते हैं फाइव मिनट टाइम फ्रेम के अंदर मार्केट का स्ट्रक्चर क्या है, मार्केट क्या करना चाह रहा है। मार्केट ने यहाँ से लेके यहाँ तक जाने में कितना टाइम लगाया है, ठीक है, और पॉइंट कितने कितने कैप्चर किए हैं। हम पॉइंट देख लेते हैं, पॉइंट कितने बनते हैं यहाँ से लेके यहाँ तक के पॉइंट लगभग बनते हैं साढ़े पाँच सौ पॉइंट। यहीं से मार्केट अगर हम बात करें कि यहाँ से नीचे की तरफ आया तो मार्केट यहाँ पे जाके कहीं होल्ड कर रहा है। आपको देखने में बिल्कुल क्लियर हो गया होगा भी मार्केट ने ऊपर जाने के लिए कितना कम टाइम लिया है, कितना कम टाइम लिया है ना सिर्फ, और मार्केट नीचे गिरने में कितना टाइम ले रहा है, ठीक है। देखो ये ये एरिया कितना बड़ा है, ठीक है, और ये कितना कम है, है ना। आप समझ पा रहे हो ना जो जो ये रेंज है ना, जो ये ये रेंज अपनी, मार्केट ने ऊपर जाने में सिर्फ इतना टाइम लिया है, ठीक है, और डाउन आने में इतना टाइम ले रहा है। और जबकि ये नहीं कि 100 का 100% नीचे चला गया, इसके 50% के ऑलमोस्ट ये यहाँ पे रिट्रेस कर रहा है, यहाँ पे होल्ड कर रहा है। इसका मतलब क्या है कि मार्केट ऊपर जाएगा। देखो यहाँ पे 50% के लगभग थोड़ा सा डाउन डाउन है, 50% यहाँ पे बन रहा है, इसके थोड़ा सा नीचे रिट्रेस कर रहा है, ठीक है। लेकिन हम ये मान के चलेंगे जो हमारा ट्रेंड है आज की डेट में, जो हमारा ट्रेंड है अब ट्रेंड प्लस साइडवेज है, ठीक है। Monday को देखेंगे क्या होता है। मार्केट के सामने रेजिस्टेंस काफ़ी है, है ना। पहला पहला रेजिस्टेंस हम अगर हम देखें तो ये सर, ठीक है, उसके बाद एक ये बनेगा, ठीक है, और उसके बाद ये थोड़ा सा थोड़ा सा मेजरली ये है। तो मेरा मेरा व्यूज़ है कि Monday को मार्केट अच्छा गैप अप होगा। गैप अप होने के बाद, ठीक है, या यहाँ कहीं इस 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 लेवल के ऊपर गैप अप हो सकता है। अगर मार्केट गैप अप यहाँ पे भी हो जाता है तो ऐसे ऊपर जाने के बाद यहाँ पे छोटा सा पुल बैक लेगा और उसके बाद कंटिन्यू कर सकता है। लेकिन अगर मार्केट ने Monday को साइडवेज होना है या नीचे की तरफ जाना है तो क्या करेगा, फ्लैट ओपन होगा, इसके आसपास आपकी ओपनिंग हो जाएगी, ठीक है। ये आपका क्लोजिंग पॉइंट है, यहाँ पे थोड़ा सा ओपन हो गया, गैप अप थोड़ा सा, ठीक है, और यहाँ पे थोड़ा सा गैप अप होगा। तो मैं आपको आ, सलाह देता हूँ कि इस जोन के अंदर और इस जोन के अंदर आप ट्रेड न करें तो बढ़िया रहोगे।